नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत बहुत खुश होंगे। Welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी Kaddukibarfi. तो यहाँ पर मैंने कद्दू ले लिया था, उसको कद्दूकस कर लिया है। ये एक किलो के करीब होगा, एक किलो से थोड़ा बहुत कम होगा। तो ये मैंने ले लिया है और इसको कद्दूकस करके कढ़ाई में डाल दिया है और एक किलो मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है। तो यहाँ पर बस इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में। गैस को मैंने तेज करके रखा है। जब तक ये पकता है तब तक मैं एक प्लेट पे घी लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट पे घी लगा लिया है। अब देखिए ये गाढ़ा हो गया है। अब इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और गैस को कर देंगे थोड़ा सा स्लो, क्योंकि इसके छींटे बहुत ज़्यादा लगते हैं। गैस को स्लो कर देंगे तो थोड़े से छींटे लगने कम हो जाएँगे। फिर कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसको पकाते रहेंगे जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। तो ये देखिए ये गाढ़ा होने लगा है धीरे धीरे। तो जब ये गाढ़ा हो जाएगा, जमने लायक ये लगेगा कि हाँ इसकी बर्फ़ी जम जाएगी। मैं थोड़ा थोड़ा डाल के प्लेट में चेक कर रही हूँ। ज़्यादा आइडिया मुझे भी नहीं है इनका कैसे जमती है। मुझे लग भी रहा था कभी मैं पहले ही उतार दूँ। तो इसमें मैंने पहले मतलब आधा तो मैंने अभी उतार दिया था और आधा थोड़ा सा पकाने के बाद। तो ये देखिए जो मैंने पहले उतारा था ये बीच में, इसमें शाइनिंग ज़्यादा है और ये ज़्यादा पका दिया था, ये थोड़ा सा उखड़ा उखड़ा सा लग रहा है, लेकिन बर्फ़ी दोनों की ही अच्छे से जम गई है। देखिए पहले जो ये सूखा है, इसको तो ठंडा होने में भी मतलब जमने में टाइम नहीं लगा है, गरम गरम ही ये देखिए ये अभी भी गरम गरम है और इसकी बर्फ़ी अच्छे से जम गई है, लेकिन वो सेफ नहीं आई है जो आनी चाहिए थी। जो मैंने पहले उतार लिया था ना, बीच में जो पड़ा है, इसकी अच्छे से सेप आ गई थी और इसमें ऊपर से शाइनिंग भी है और ये ऊपर से देखने में खुरदरा सा लग रहा है। तो बस ये है, मेरी मेहनत वसूल हो गई। मैंने जो ये बनाई है तो बर्फ़ी अच्छे से बन गई है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो आप शिवरात्रि पे बनाकर खा सकते हैं। मैंने शिवरात्रि के लिए ही बनाई है। तो इसमें से मैं अभी लड्डू गोपाल जी और राधा रानी को भोग लगा लगा दूँगी या कटोरी में रख दूँगी अलग से निकाल के। और बाकी की जो है कुछ मैं कल के लिए अलग से निकाल के रख दूँगी और थोड़ी बहुत बचा के अब रख लूँगी जो बच्चे अभी खाएँगे। तो ये देखिए मेरी बर्फ़ी अच्छे से बन गई है। तो पहले मैं कान्हा जी के लिए निकाल देती हूँ एक कटोरी में। और ये देखिए ये तो हो गई जो मैंने बाद में निकाला था, मतलब सूख गया था वो बाद में, लेकिन फिर भी अच्छी बन गई है, जम गई है बर्फ़ी इनकी और बिल्कुल सॉफ्ट है, ज़्यादा हार्ड नहीं हुई है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी। और ये देखिए यहाँ पे मैंने चाय भी रख दी है बनने के लिए, क्योंकि चाय के साथ मज़ा आएगा। और ये देखिए, ये इसके ऊपर देखिए कितनी शाइनिंग है, ये मैंने पहले ही उतार दिया। लेकिन ये है वेस्ट कोई भी नहीं हुआ है मतलब दोनों की ही बर्फ़ी अच्छे से जम गई है। और देखिए, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं शिवरात्रि पर। तो ये मेरी मिठाई, मेरी रेसिपी <laughs> आपको कैसी लगी? क्योंकि मेरे से है ना ज़्यादातर गड़बड़ हो जाती है जब भी मैं कुछ बनाती हूँ। अब की बार ये है, अच्छे से बर्फ़ी जम गई है। तो मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखिए मेरी चाय भी बनकर ठंडी हो गई है तो मैं इसको दोबारा गर्म करूँगी।